कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको अपने YouTube चैनल फिंटेक्स में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि फाइनेशल यह 18-19 जो कि खतम होगा 31st March 2019 को ठीक है उसमें क्या-क्या जो है परिशान हो जाते हैं और गलत डिसीजन लेते हैं गलत जगह कर देते हैं तो आपको ध्यान रखी आपके पास दो मैने कुछ दिन है जो भी आपको डिसीजन लेना सोच समझ के लिए सही जगह पैसा इंवेस्ट कीजिए जहां टैक्स तो बचे टैक्स के साथ साथ आपका दोस्तों जो चेंजेस आये हैं वो सबसे बड़ा जो चेंज आया है वह आया है सेलरी इंकम में अगर किसी का सेलरी इंकम है तो उसको गौर्वर्मेंट ने कंसेप्ट लाया स्टैंडर्ड डिडक्शन का वह पहले भी होता था बीच में इसको विड्रॉ कर लिया था वापस पर अमसाल का हम लोग देंगे उनको स्टैंडर्ड डिडक्शन कोई पेपर नहीं देना कोई पॉलिसी नहीं लेना कुछ नहीं करना करना सिधा 40,000 डायरेक्ट इंकम में से माइनस हो जाएगा सेलरी इंकम में से अब दोस्तों यह तो बेनिफिट दिया लेकिन कुछ में वह वह श्क्टीन अंडेड पर मंत मिलता था तो इन्टी 12 करेंगे तो यह उन्नीस अजार दौसों का यह बेनिफिट मिलता था और एक और बेनिफिट मिलता था वह था मेडिकल रिइंबर्समेंट मेडिकल के बिल्स अगर आप समिट कर देते हैं तो वह पंधराजर का तो तो यह बेनिफिट होता है 34200 यह तो पहले मिलता था हम आपको डे रहे हैं तो यह जो बेनिफिट आपको मिलता था पहले वह बैनिफिट नहीं है विचारे को कुछ ज्यादा कुछ पसंद नहीं आया क्योंकि पहले तो इतना मिलता ही था अब यह थोड़ा सा ज्यादा बेनिफिट है जो कि ना के बराबर है कुछ ज्यादा उसके कोई खुशी की बात नहीं है सेलरी वालों के लिए बड़ एक चीज है दोस्तों कि यह जो मेडिकल बिल्स वगएरा अरेंज करने पड़ते थे ठीक है वह सब जंचर से चुटकारा मिल गए आपको डारेक्ट पांजर आठ्स हो शबसे खुशी की बात दोस्तों इसके वज़ेसे जो है वह है पेंशान इंकम मिलता है इंकम के से आदर हैं ठीक है उनको भी 470 मिलेगा नहिंद पांपेंशन वाले और तो इस départ पूरा को पूरा 40,000 का benefit है उनके लिए बहुत अच्छी बात है इसके बाद दोस्तों जो दूसरा चेंज़ेस आया है कि वह आया है section 80D में health insurance ठीक है अब 80D में क्या होता था पहले कि आप self प्लस आपकी family family में आपके wife husband और आपके dependent बच्चे जो है यह family में आते हैं ठीक है उनको benefit मिल चाथा 25,000 का ठीक है और अगर मान लिजे कोई senior citizen ना इनमें से family में खोद या wife तो यह benefit हो जाथा था 30 था हो जाए है कि अगर आपके parents है कि parents अगर नॉन senior citizen है कि नॉन senior citizen है तो benefit मिलता था 25,000 और अगर senior citizen है तो benefit मिलता था 30,000 अब दोस्तों यहां पर क्या किया है कि यह benefit 30,000 जो था इसको बढ़ा के कर दिया 50,000 ठीक है और यह जो 30,000 था इसको इसको भी बढ़ा के कर दिया 50,000 तो मतलब यह एक अगर senior citizen है तो तो टोटल जो benefit आप ले सकते हैं वो 50,000 रखूद और अपनी family के लिए अगर आपके parents भी senior citizen है तो 50,000 ठीक है तो दोस्तों होता कहता कि जो senior citizen से उनका premium काफी ज़्यादा होता था तो और tax में benefit सिफ 30,000 ही मिलता था तो इसके वज़े से भी लोग जो है इतना महेंगा policy नहीं खरिदते थे तो government ने की incentive दिया ठीक है कि आप policy खरीदिये बड़ा amount का तो आप ज्यादा आपको tax benefit मिलेगा ठीक है तो दोस्तों यह तो एक बहुत ही अच्छी बात है और हर एक का जो है health insurance policy होना ही चाहिए parents का भी होना चाहिए कि medical cost आजकल इतना बढ़ गया है ठीक है तो यह आप benefit कर सकते हैं अगर आपके पास policy नहीं है तो policy ले लिजिए 31 मार्च के पहले और parents का भी ले लिजिए तो आपको जो है tax ज्यादा benefit आपको मिलेगा और tax आप बचा सकते हैं इसके अलावा दोस्तों जो changes आया है वह आया है एक नया section government ने लाया है 80 TTV ठीक है अगर senior citizen क के लिए section है अगर उनको saving bank का interest मिल रहा है और FD का interest मिल रहा है ठीक है तो पचास हजार तक उनको जो है deduction मिलेगा कि यह section में यह बिल्कुल नया section है यह साल से applicable हो रहा है ठीक है अब एक section होता था 80 TTA जो कि अभी भी है कि वह क्या कहते थी 80 TTA कि अगर आपको saving bank का interest है अप टू 10,000 आपको reduction मिलता था ठीक है तो यह 80 TTA section अब applicable होगा only for non senior citizen के लिए यह section है क्योंकि senior citizen के लिए तो यह सब्सक्राइब नहीं है जो non senior citizen है उनके लिए 80 TTA लिमिट है 10,000 senior citizen है तो 80 TTA saving bank interest और FD interest school मिला के 50,000 तो यह बहुत अच्छी बात है senior citizens के लिए कि उनका income ज्याज़ातर यह होता है कि इसके अधा दोस्तों यह जो education says होता था पहले वो लगता था 3% जो tax और surcharge पर लगता था उसको government ने बढ़ा के कर दिया है health and education says वो कर दिया 4% तो 1% बढ़ा दिया ठीक है यह जो दोस्तों major जो changes थे वो मैंने आपको बता दिया इसके अलावा दोस्तों आप tax बचा सकते हैं और भी sections है मैं सारे section तो cover नहीं कर पाऊंगो जो important है वो कर लेता हूं आप ATC में जो है total 1,50,000 invest करके आप reduction क्लेम कर सकते हैं तो 31 March के पहले इसमें क्या क्या आता है इसमें बहुत सारे चीज़ आते है आपका home loan हो गया उसका प्रिंस्पल होता है वो इसमें आता है कि आपके बच्चे का स्कूल फीज इसमें आ जाता है एक है स्कूल फीज में से सिफ ट्यूशन फीज आता है ठीक है दस साल या उसके लंबे साथ समय के लिए इंवेस्ट करना चाहते हैं तो यह बहुत ही अच्छा मुझे लगता है परस्टनली मैं सब क्लाइंट को यह रेकमेंड करता हूं लॉंग टर्म के लिए तीन साल ही लॉकिन पीरेड है और अच्छा खासा रिटन मिलता है इसके अलबा दोस्तों इसमें यूलीब भी आता है यूनिट लिंक्ट इंशुरेंस प्लान जो होता है इसमें इंशुरेंस और इंवेस्टमेंट दोनों होता है बट लॉंग टर्म के लिए मैं यह प्रिफर करता हूं बट आप चाहें तो यह भी कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों आपका पीपीएफ हो गया नैशनल सेविंग सर्टिफिकेट हो गया और दूसरा फाइव यह का एंडी होता है वह भी बेनिफिट मिलता है और कुछ पोस्ट ऑफिस के भी डिपोजिट होते हैं इस तरह से एटीसी में बहुत ही बड़ा सेक्शन इस कितना आपका शॉर्ट फॉल हो रहा है आप वह पैसे को समझ के इंडिवेश्ट कर सकते हैं आप 31 मार्च 19 के पहले ठीक है लांस डेट का वेट मत कीजिए इसके लावा दोस्तों एंपीएस का आप अलग से पचास हजार का बेनिफिट ले सकते हैं ठीक है एडिशनल तो यह मिलेगा प्लस यह बट यह आपको रिटार्यमेंट के बाद पैसा मिलेगा यह बी एक आपको अच्छा लगे तो कर सकते हैं मैं जेनरली इतने लंबे समय के लिप रिफर नहीं करता हूं मेरे इसाब से मिचल फंट ठीक होता है बट मिचल फंट मिला के लिमिट डेड़ सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो थैंक्यू वेरी मच